अब तक आपने देखा पेने ट्रेटिंग विज़न में जाएंग गुण को लेकर वान से निकल जाता है फिर एक आदमी घुशी को बोलता है ब्रदर जाएंग हमारी इलाके में घुश गिया है और उससे बोलाय कि वो सबी को मार देगा ब्रदर मैं उसे मार डालूंगा वो ल जैंग बोलते हैं सुक्र है आपका डॉक्टर चैन डॉक्टर बोलते हैं कोई बात नहीं तुम सिविलन हुआ के चेले हो तुम्हारी मदेट करने में बहुत ही अच्छा लगा मुझे दूसरी तर्फ नाइंग वल्प और 12 वल्प वहां पर पोस्ट रहे होते हैं सेक्यूरिट कि उन लोगों को बोलते हैं तो मेहुक्ण वहां आदमें से मारते हुए बढता है हम लुकृत आपके भी यह बहुत करो कंडमें इसमाने लगता अब रहता हैं ँचे महां लगे तो वो आदमी बोलते है तुम आग से खेल रहे हो जैनक बोलते है तुम्हारा बड़ा भाई कहा पर है वो आदमी बोलता है उससे जहां रहना impea अगर तुम उससे खोज भी लिये तब भी तुम आरा नीपहुए उसे ठीक कोई बात नि मैं तुम्हें बता तु मेरा भाई कहां पर है लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ करना चाहता हूँ वो है तुमको मारने का 12 वर्प इसे मार डालो 12 वर्प जैंग को बोलता है हे तुमने मुझे बहुत जोर से मारा था ना मैं तुम्हारा माता फार्ट दूंगा दुसरी तरब जो बोलता है जैंग अभी 6 वर्प से बात कर रहा है थर्ड वर्प बोलता है मुझे चिंता निये 6 वर्प का लेकिन 12 वर्प बहुत ही बेकार है जो वो बोलता है सही बोल रहो तुम हाला कि कोई प्लाइन नी मुझे है उसे जिन्दा रखने का वो ये सब अपने गिलास में देख रहा होता है दूसरी तरब 12 वॉल्प और जैंग का फाइट चल रहा था 12 वॉल्प जैंग पर हमला करता है फिर जैंग उसका हाथ पकड़ लेता है तुम बहुत ही धीमे हो फिर वो 12 वॉल्प में हामला कर देता है जैंग बोलता है वो तुम्हें यहाँ पर भेजा है इसका मदाई है हुआ कि तुम ताकत वरो ना चलो मैं उसके आज़ा को तबाह कर देता हूँ और वो उसे वहीं पर माट देता है फिर वो 6 वॉल्प से बोलता है अब बताओ मुझे वास्ट वो बोलता है सही में तुम बहुत ही ज़्यादा ताकत वरो मेरा भाई और मेरा लेबल एक जैसा नहीं है जैंग बोलता है लगते मुझे इस बारे में अपने से ही पता करना होगा फिर वो 6 वॉल्प को जला देता है जैंग एक्सरे विजन से ये सब देख लेता है कि वो काहां पर होता है दुशेती तर्व जुव ये सब देखकर घबडा जाता है बोलता है धती रिकी 6 और 12 वॉल्प का लोकेशन नहीं मिल रहा है जैंग फिप्ट और 12 ब्रदर को माट दिया जो बोलता है सही में वो ताकत वड़ा है अब लगते कि से सीरिस लेना ही होगा जैस वारियर अपने मन में बोलता है उससे लड़ना अच्छा आइडिया नहीं है अच्छा रहा है कि हम लोग 2 और 3 ब्रदर का मदद ले जो बोलता है मिरे प्लान है सारे ब्रदर को इकटा करना एक लड़का फोन में बोलता है ठीक है मैं समझ गया मैं वहाँ पर अभी हारा हूँ फिर वह फोन रख देता और अपने मन में बोलता है फिर फोन ब्रदर मारे गया है इसले भाई सारे ब्रदर को इकटा कर रहा है तो इससे बहुत ही आसान हो जाएगा मैं इसी चीज का इंतिजार कर रहा था कि सारे भाई मारे जाए तो इससे मुझे कोई भी परिशान ही नहीं होगा और मैं इसका फाइदा भी उठा लूँगा फिर वह फोन करके बोलता है ए तुम यहाँ पर आओ फिर वह गार्ड अंदर आ जाता है वह आदमी उसे बोलता है सारे भाई को बोल दो इक खटा होने के लिए फिर इसके बाद जैंग 5,8,10,11,12 वर्ल को मार दिया वह भी तीन दिन में फिर हमें सावना के अंदर दिखाया जाता है वह बोलता है जैंग को ब्रदर तुमने आदे मिंबर को मार दिया है 12 वर्ल के अभी तक जुआ कुछ क्यों नहीं कर रहा है जैंग बोलता है वह बोके का इंतिजार कर रहा है लेकिन मैं उसे जादे समय नहीं दूंगा इस दुनिया में मुझे बहुत ही लोग जानते है लेकिन मेरा मास्टर आसा करता है कि मेरा नाम ये दुनिया में हो अभी मैं हुआ से लड़ने वाला हूँ दुसरी तब हमें डी बिल्टिंग के अंदर दिखाया जाता है एक आदमी बोलता है एक चैलेंज वह बहुत ही जादा भाव का रहा है न इसरा भाई हम लोग उसे ऐसे ही अपना इस जर बरवाद नहीं करने देंगे दुसरा आदमी बोलता है अभी के situation में हम लोग उसे शो भी नहीं सकते है क्या कोई खबर आया second world के और से वह आदमी बोलता है नहीं एन्डांसर सभी को बोलता है सभी लोग सुनिये अभी ये बिल्डिंग में ultimate challenge सुरू होने वाला है और वो सभी को life दिखा रहा होता है और फिर वो चेलाते हुए बोलता है जैंग जून का गारी आ रहा है यहाँ पर यह fight पोरा दुनिया देखना चाहता था इन दोनों legend के beast में कोन जीतेगा चलो देखते क्या होता है जैंग आगे बढ़ते हुए बोलता है जून का पर है यहाँ पर इतना सांती क्यों है तभी कुछ आज में जैंग के सामने आ जाता है और वो दोनों जैंग पर हमला कर देता है जैंग उन दोनों के हमले से बच जाता है और दोनों को मार के fake देता हुआ से फिर जैंग उन दोनों के पास जाकर बोलता है जूव कहां पर है वो दोनों आपस में बात करती हुए बोलता है brother, हम दोनों को मिलकर पर इसे हडाना होगा दूसरी तरब जुवा बाहर आ जाता और बोलता है मेरा कल्टिवेशन कम्प्लीट हो गया और वो जैंग की और जाने लगता है वो आदमे च्वाथे वल्प को बोलता है लेकिन हम लोग उसे रोकेंगे कैसे है होट बोलता है मैं उसे मार डालूंगा फिर वो जैंग पर हमला करने वाला होता है जैंग बोलता है मैं तुम्हें अपना असली ताकत दिखाता हूँ फिर वो रियल ड्रैगन का इस्ट्रमाल करता है और उसे वहीं पर मार देता है तब ही अचानक से बिल्डिंग के सारी दरवाजी तूट जाता है जैंग ये आवाज सुनकर सॉक्ट हो जाता है और बोलता है क्या होड़ा यहाँ पर फिर वो पीसे देखता है वहाँ पर जुओ खड़ा होता है फिर जुओ जैंग पर हमला करते हुए बोलता है मैं तुम्हें आज मार डालूंगा फिर जैंग उसके हमले से निकल जाता है जो यह बोलता है तुम्हेरे पंसे नहीं बच पाऊगे डेले उल्पे स्ट्राइक फिर उसके पिछे एक बड़ा सा जानवा रा जाता है और जैंग पर हमला कर देता है जैंग अपने मन में बोलता है यह उन लोगों से बहुत ही ज़्यादा अलग है इसका यह टाकत कपंस बहुत ही ज़्यादा उपर लेबल का है कि अभी तक बाल मिशन को कंप्लेट नहीं किया है कि दूसरी दाबूल गैंग वाले लिन को किडनाप करके रखे होते हैं अभी वहाँ पर टीम एक्स वाले हमला करते हैं यह देकर सबी लोग सॉक्ट हो जाते हैं क्या हमारा बेरियर पूरा तबाह हो गया है एक आदमे उन दोनों के पाच आ जाता है और बोलता है यहीं परुको अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो फिर दूसरा आदमी बाल को बोलता है मिशन कंप्लीट हो गया है फिर बाल जैंग को बोलता है जैंग मुझे माप करना तुम्हें इतना इंतिजार करवाया हमने तुम्हारे लोग को बचा लिया है अब तुम लड़ सकते हो फिर जैंग अपना ताकत की इस्टमाल करके वो डाकसेस के जंगुल से निकल जाता है फिर वो डियल ड्रागन के इस्टमाल करके जुआ को एक जोट से पंच मार देता है जिसे उसका पसले ही तूट जाता है जुआ अपने मन में बोलता है ये क्या है? इसके हाँ से मेरा तीन हंडी तूट गिया है अगर मैं धिमा रहा तो मैं मारा जाऊंगा फिर वो जैंग को बोलता है बहुत दिन हो गया ऐसा फाइट किया हुआ सही में तुम बहुत ही अच्छा लड़ते हो तो मैं तुम्हें किसी भी हालत में मार डालूंगा जैंग बोलता है तुम्हारी जीतने को कोई भी चांस नहीं है फिर जैंग ड्रियल ड्रैगन से उस पर हामला करता है जो आपने मन में बोलता है क्यों? क्यों? ये मेरे से इतना ज़्यादा ताकतवर क्यों है? मॉम तुम मुझे सोर के क्यों गई? बताओ मॉम तुम मुझे सोर के क्यों गई? और मुझे उस इंसान से मिलवाई क्यों? वो इंसान जुआ को बोलता है तुम्हें महसूस करना होगा जो दुनिया तुमें दर्ड देता है फिर तुम ताकतवर हत्यार बनोगे इस दर्ड से तुम्हारा आतियार और भी ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा फिर वो जैंग का हमला को रूख देता है जैंग ये देकर सौक्ट हो जाता है और अपने मन में बोलता है ये अचानक से इतना ताकतवर कैसे हो गया फिर जो गोल्डन बेल से जैंग पर हमला करता है जैंग अपने मन में बोलता है ये तो बहुत ही जादा तेज हो गया मैं उसे देख भी नहीं पा रहा हूँ फिर वो अचानक से जैंग की दर से निकल जाता है फिर उसके पेसे से बोलता है जैग इसका सवाथ चको फिर वो उस पर हमला कर देता और बोलता है फिर वो जूओ आपने मन में बोलता है मैं इसे कैसे हार सकता हूँ एक वल्प कैसे हार सकता है किसी से पिर वो दोनों अपने पूरे ताके से एक दूसरे परामला कर देता है एक आदमी यह सब देकर फोन में बोलता है ब्रदर जो उल्फायर का इस्टमाल कर रहा है वो आदमी बोलता है लगता है उसका उपनेंट बहुंची ज्यादा ताकत रहा है जो से मुकाबला दे रहा है तो लो इस आख में थोड़ा और गेट डालते हैं दूसरी तरफ जुआ जैंग को बोलता है तो मैं और ये बिल्टिंग के आज पास के सारी जमीन बढ़वात कर दूँगा मैं जैंग ये देकर अपने मन में बोलता है ये स्केल तो आर्ट का सेट् दिया जो हस्त वो बोलता है तुम्हारे सथ ङिंद कर देख़िये को कर देखें पर जमीन में कुंग गीरा हुआ है जो आप इसे मुर के बोलता है यह हैं यहां देखो तुम्हारा पहला भाई जो सबसे दोस्फ्मा थाना पहला जो आ घुना पहला पहले गुलल्फ हो न वह जुआ शॉक्त होकर बोलता है नामून के मैं इससे मार दिया था जुआ बोलता है हाँ सही बोल रहे हो तुम लेकिन मैंने बहुत ही ज्यादा पैसा कर्श किया और इससे एक रॉबर्ट बना दिया या फिर बोलू मैं एक अतियार जो तुम्हें मार देगा जैंक खड़ा हो ज हो जाता है दूसरी ते बाल शॉक्त होकर बोलता है क्या एक इंसान अचानक से आ गया और हमारे इंसान को मार रहा है जेलो जियां बात करी हो जली से दुनिया के बेकार इंसान रहोगे, तभी पीसे में कुछ हमला हो रहा होता है, ये देखर सेकंड मूप बोलता है, वहाँ पर चल क्या रहा है, तभी जियान आगे आ जाती और बोलती है, जैन को हमारे हवाले कर दो, नहीं तो तुम मारे जाओगे.